कि हरो लो वेलकम बैक कि क्रियेटि वंश का यूटुब चनल कैसे हैं फ्रेंड्स आप लोग उमीद करते हैं अच्छे होंगे और मैं भी ठीक ठाक हो और अंशीका भी ठीक है तो फॉपुली मेरे सारे यूटूब फैंली अच्छी होगी तो एंच्छी मैं एक चीज से बहुत अपडेट करवाने वाली हूँ mostly लोगों को पता होगा but मैंने अभी न एक दो जैसे यूटूब चैनल देखे हैं तो उसमें मैंने देखा है कि लोग गलतियां कौन सी करते हैं जैसे जब हम पूजा पार्ट करते हैं तो friends जो कलश की स्थापना करते हैं तो उसके उपर जो नारियल रखते हैं उसका जो direction है वो proper होना चाहिए तो मैंने एक दो friends की अपने जो YouTube family मेरी है उन में से जो एक दो मेरे सब्सक्राइबर है उनकी मैंने देखी जैसे कलश स्थापना नराते वगरा कि उन्होंने दिखाई थी तो उसमें मैंने देखा कि उनकी जो उसके नारियल जो रखा है वो गलट direction में रखा है तो उसमें तो मैंने नहीं बता पाई क्योंकि उसके कमेंट्स वगर इतने नहीं होते हैं तो मैंने चलो मैं एक ये एक वीडियो ही बना देती हूँ जिसे के लोगों को अपडेट हो जाएगा तो फ्रेंट्स जैसा मैं बता रही थी कि जो नारियल है उसकी प्रपर डिरेक्शन रखने से ही हमें उसकी फल की प्राप्ती होती है अन्य था हमें उसका लॉस ही होता है तो पहले मैं भी ये गलती करती थी बट मिरको किसी ने बताया कि जो कलश पे नारियल की स्थापना होती है वो कैसे करनी चाहिए तो फ्रेंट्स इस टाइब मिर पास अभी नारियल अवेलेबल नहीं है लेकिन मैं आपको वैसे वर्बली बता देती हूं कि जो नारियल होता है नारियल का एक डिरेक्शन होता है जहां से नारियल लटक रहा होता है और एक डिरेक्शन होता है उसमें तीन आखे बनी होती है तो जैसे आपका ही रिलायांस वोगरे से कहीं से भी लेने जाते हैं तो जो प्ना होते हैं में तो वह आखाएन नारियल को वहां नीचे की साइड करना होस?". क्योंकि अगर आप नीचे की सइठ करते हैं तो आपकी शक्त्रू में बढ़ोतरी होती है मतलब आपके डुश्मन ज्यादा होते हैं बढते जाते हैं तो इस्तरह से अगर आप नारियल को उल्टा करते हैं सब्सक्राइब बताते हैं यह आपका जटा वाले साइड है आपने कलश के उपर ऐसे रखा तो आपके शत्रू का बड़ोतरी होती है तो यह हमारा गलत है कुछ लोग आख वाली सःड उपर रखते हैं कि इस सेसे उपर पर ऐसे रखते हैं कि ऊछते हैं उससे परिवार में जितने नतलब लोग है उनका उनको वह बीमार ही रहते हैं मतलब बीमारी क्या बोलूंगी कि बीमारी प्लिटेंट उस साल उनकी बीमारी ऋगे में आती जाती है तो बीमारी रहते है ज्श्ड़ तर लोग तो अब पुशन यह आता है कि तो अगर हम सुद्थ को जो आँखें होती है वह पूर्व 딱 में करते हैं तो उससे हमारी धन की हानी होती है है तो भी हमारे अच्छा नही लिए अपर हमारे घर में भशा भाहर रही है नुक्सान हो रहा है तो भी सही नहीं है हम पूजा पाट करते हैं यह कुछ भी करते हैं तो वह मतलब इसलिए करते हैं कि हमारे घर में सुख संपती रहे हमारे घर में लोग वह बिमार ना हूं और मन की शांती रहे तो यह सब चीज़े अगर हमें पूजा मतलब नारियल के सिर्फ गलत डिरेक्शन में रखन चाहिए तो अगर कभी भी आप कलश की स्थापना रख करते हैं तो उस पे जो नारियल है उसमें ध्यान से देखिया कि जो तीन डिरेक्शन तीन आखे जो बनी होते हैं वह हमेशा जो आदमी पूजा कर रहा होता है उसकी साइड होना चाहिए जैसे सपोस कर लो मैं बैठी हू तो यह मेरी आख वाली साइड है तो यह आख वाली साइड जो पूजा करने वाला व्यक्ति है उसकी साइड होना चाहिए उससे क्या होता है उससे जो हमारे पूजा पार्ट की जो फल होता है वो उस इंसान को प्रॉपर मिलता है उसमें कोई उसको नुकसान नहीं होता है त तो जब भी आप कलश पे नार्यल की स्थापना करें तो आप ध्यान रखें कि आख वाली साइड जो भी आदमी पूजा पार्ट कर रहा है उसकी डिरेक्शन में होनी चाहिए उससे ही हमें फल की प्राप्ति होती है अन्यता अगर आपकी वैसे पूजा पार्ट कर रहे हैं और समझ में आ गया होगा और जो भी फ्रेंट्स मेरी यूटूब फैमली में है उन वो जो गलत कर रही थी उनको समझ में आ गया होगा कि मतलब नार्यल की स्थापना कलश पे किस डिरेक्शन में करनी चाहिए जिससे कि आपको फल की प्राप्ति सही हो तो फुली फ्रेंट्स आ मतलब अधन आता जाता रहा है कोई प्रॉब्लम ना हो तो एक सिर्फ कलश के गलत रखने से ही मतलब इतना नुकसान हो सकता है तो फ्रेंट्स इसका ध्यान रखे आगे नेक्स टाइम से मतलब जब भी आप कलश पे नादिल के सापना करें तो उसकी डिरेक्शन आख वाली हमेशा अपनी साइड रखें तो फ्रेंट्स मिलते हैं लेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाई